जब लोगन पॉल ने जैउसो पर हमला किया था तो उसके बाद से कुछ बातें काफी ज्यादा वाइरल हो रही है और लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लोगन पॉल ब्लड लाइन में शामिल हो सकते हैं क्योंकि जैउसो ब्लड लाइन से खुशन नजर नहीं आते हैं और ब् ब्लड लाइन का एक एहम रैसलर बना दिया जाएगा WWE के सेगमेंट के अनुसार तो सबको पता है कि क्राउन जूल का मैच काफी ज्यादा नसदीक आ चुका है और इनके मैच में एक्साइटमेंट बनाने के लिए अलग-अलग हर दिन सेगमेंट में नजर आते रहेंगे पर बात हो रही है रोमन और लोगन पॉल के मैच की लेकिन अब इस टाइम पर जैउसो का इंटर फेरेंस नजर आ रहा है तो पता नहीं WWE के दिमाग में क्या चल रहा है वैजे लोगन पॉल ब्लड लाइन में एक बढ़िया रैसलर के रूप में काम कर सकते हैं और लोगन प बनकर अपने आपको आगे बढ़ाएंगे या वो ब्लड लाइन का मेंबर बनकर ट्राइबल चीफ के साथ आगे का सफर तै करेंगे क्योंकि चैंपियंशिप मुश्किल है लोगन पॉल के लिए और शायद वो जैउसो की जगा ब्लड लाइन में ले ले क्योंकि उन्होंने कुछी दिनों पहले जैउसो को टारगेट किया था और कहा था कि ब्लड लाइन का एक मेंबर रोमन रेंज के फैसले से नाखुश है और इस बात को रोमन रेंज ने भी कुछ हद तक नजरंदास कर दिया था मगर अब ये बात थोड़ी सच होती दिखाई दे रही है एक वैलिड रीजन लग रहा है लोगन पॉल का ब्लड लाइन में आने का कि वो जैउसो की जगा ले सकते हैं मगर हम नहीं चाहते कि ब्लड लाइन इस तरह से खत्म होगी क्योंकि मेंबर अब रोमन रेंज से परिशान होने लगे और ब्लड लाइन छोड़ कर जाने लगे तो रोमन रेंज को अपनी अकड को थोड़ा कम करना पड़ेगा और अगर जैउसो का कुछ पर्सनल रीजन मिलता है ब्लड लाइन छोड़ने का तो उन्हें ब्लड लाइन से चले जाना चाहिए क्योंकि अब टीम खराब नहीं करनी चाहिए और क्या जिमी उसो और सोलो सिक पराब टीम खराब टीम खराब ब्लड जैच्ट करेंवा रीजन मिलता है आप में अब टीम खराब टीम खराब ब्लड तो मिलता है भी।